दादी मा के बहुत ही कमाल के घरेली तोटके उपाए नंबर एक परसाथ के मौसम में मसाला सही रखने के लिए उनको आज के काच के जार में मसाला ज्यादा समय तक अच्छा रहता है तो काच के जार में भरके रखें नमबर दो समोसे के लिए आटा को उठते समय उसमें थोड़ा ऐसा चावल काटा मिला दीजिए समोसे बहुत ज्यादा कुरुकुरी बनेगे नमबर धीं चावल को बढ़सात में पढ़ने वाले कीड़े से बचाने के लिए नीम की डलतन लीजिए सारी पत्तियों को समय से अटा दीजिए टंडल डाल दीजिए नीम के चावल में एक भी कीड़ा नहीं पढ़ेगा गाते काटने के बाद हाथों से प्याज की होत जादा इसमें रह जाती हो खतिम नहीं हो थोड़ा जी हाथ उर्म बोब और युपर में उसको हां दों गाट शे सारी इसमें चली में लिएगे लिएलो से तो यह उसको यह प्ररुविस की घजी हो जड़न लग़त法 आपकी तार बहुत जल्दी पक जाएगी नंबर साथ टमाटर के छिलक आसानी से उतरने के लिए जब आप टमाटर को वाले केले के तो त्चे को रखने की जगह करादीक अब लगादीचे तो आपकी के लिए से निकल जाएगे नंबर आट बैसाल में थोड़ा से उड़तका और वो उनमें जाला दीजिए इससे आपकी पकोड़ियें बहुती ज़्यादा ट्रेश की और वहुती ज़्यादा कुछ नहीं जब आप रसुल्ला डालें तो उसके पांच मिन दूर को गर्म करते समय डाल दें इससे रसुल्ला अच्छे से फूलेंगे और इस पंजी बनें क कि चास नहीं जाता गाड़ी नहीं हो जाएगा अगर आप दई जम आ रहे हो दई जम नहीं रहे है तो एक संपंजी और अंदर से पानी डाल दीजिए एक मुलायम बनाने के लिए कोई में थूरा सब पनी ट्यार हो जाएगा आज की जब सितनी है अगर पसंद आए तो और नहीं बेला एकन कौन करना भूलना तो जिससे में जोब भी ट्विट आलूंगे ना उसकरने फेट नोर्टिफिकेशन आपके पास पहुंच आएगा और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाऊगे मिलती हूं नाश्ट वीडियो तब तक के लिए बाबाई